हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani Wilmar, Adani green energy और अदानी एंटरप्राइज की। सबसे पहले अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर दोस्तों, तो इन तीनों के ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। कल भी हम चर्चा करेंगे। पहले तो देखें आज के दिन हुआ क्या, डेढ़ परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ बंद रहा, बाजार में भी तेज़ी थी। इसके अंदर अभी देखें तो सपोर्ट एरिया जो है वो पास दिख रहा है, रजिस्टेंस भी पास है, तो ये लेवल अगर पार होता है फिर एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, जो कि 400 का लेवल है। पिछले समय में अच्छे वॉल्यूम के साथ यहाँ तक गया था, कुछ खबरें भी आई थी, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग, फिर तेज़ी, फिर प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ा सा डबल टॉप जैसी सिचुएशन यहाँ पर दिख रही है। लेकिन अच्छी चीज़ यहाँ पर हो रही है कि एक यहाँ पर यह सपोर्ट भी ले रहा है, ज़्यादा अभी जो है नीचे नहीं जा पा रहा है, तो ये चीज़ भी यहाँ पर अच्छी दिख रही है। एफएमसीजी सेक्टर के अंदर ये कंपनी है। अभी ज़्यादा तेज़ी का रीज़न अगर फंडामेंटली की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो अभी थोड़ा सा कम है, कहीं ना कहीं प्रॉफिट मार्जिन आगे चलकर बढ़ता है तो इसके अंदर फिर एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। और इसके लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि कंपनी अगर अपने खर्चों को थोड़ा सा कम करने में कामयाब रहे या फिर अपने जो प्रोडक्ट्स है उसके प्राइस बढ़ाने में कामयाब रहे तो जो है इसका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ सकता है, उसके बाद शेयर के अंदर तेज़ी की संभावना रह सकती है। और ये टेक्निकल चार्ट के ऊपर तो हम डेली चार्ट चर्चा करते हैं और टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। पिछली बार भी हमने बात की थी कि यहाँ से सपोर्ट ले सकता है। अब यहाँ पर देखिए आगे जहाँ कहाँ सकता है। आज आज के दिन क्या हुआ तो नीचे यहाँ पर दोपहर के तक जो है ज़्यादा मूवमेंट नहीं था, लेकिन दोपहर के बाद हल्की तेज़ी आने की कोशिश की, लेकिन अभी भी ये तीन सौ साठ पैंसठ के आसपास अटक रहा है। यहाँ पर भी अटका था, यहाँ पर भी बार बार ऊपर जाने की कोशिश हो रही थी लेकिन जा नहीं पाया। अब अगर इसके ऊपर निकलता है तो फिर भी एक तीन सौ अस्सी पिचासी के आसपास का एक रजिस्टेंस जो है वो दिख रहा है। वीकली चार्ट है, यहाँ पर अगर देखें अभी ये कैंडल कैसी बन रही है, बिल्कुल डोजी जैसी कैंडल, जहाँ पर ओपन हुआ वहीं पर अभी प्राइस अटका हुआ है। हालांकि उठापटक अच्छी खासी रही, नीचे में तीन सौ पचपन, ऊपर में तीन सौ छियासठ। अब कल कहाँ पर क्लोजिंग देता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। कैंडल कैसी बनती है वो देखना बनता है, क्योंकि पिछली बार जो है एक यहाँ पर अगर देखें तो शूटिंग स्टार या फिर एक जो है एक ऐसी मतलब की कैंडल बनी थी ऐसा लग रहा है, थोड़ी सी बेरिश कैंडल बनी थी ऐसा लग रहा था। लेकिन यहाँ पर अभी देखें तो अब पिछले सप्ताह के वीक का जो लो है उसके थोड़ा सा ऊपर, इसके नीचे क्लोजिंग ना दे तो अच्छा रह सकता है। और क्लोजिंग कहाँ पर होती है वो मायने रखती है। और यहाँ पर अगर देखें तो खास करके ये फाइव और नाइन वीक का मूविंग एवरेज, इसके ऊपर क्लोजिंग दे दे तो अच्छा रह सकता है, जो कि तीन सौ तिरसठ के आसपास, तीन सौ साठ के आसपास है, उसी लेवल के आसपास है, तो दस पंद्रह रुपये ऊपर की क्लोजिंग हो जाए तो अच्छा रह सकता है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखें डेली चार्ट के ऊपर बुलिंजर बैंड लगाया है। सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट एरिया इसका ये इसकी निचली लाइन है वहाँ पर दिख रहा है, जो कि तीन सौ पचास के आसपास है। रजिस्टेंस भी नहीं यहाँ पर नज़दीक में दिख रहा है तीन सौ अड़सठ। अगर ये लेवल पार होता है तो फिर तीन सौ पिचासी तक जाने की संभावना रह सकती है, क्योंकि इसकी ऊपरी लाइन वहाँ पर है। और इन तीनों के अंदर डेली चेंजेस भी होते रहते हैं। अभी ये इसका दायरा काफ़ी सिकुड़ चुका है यहाँ पर, क्योंकि वॉलेटिलिटी थोड़ी सी कम हो चुकी है। एमएसीडी के अंदर देखें तो हल्की सी स्ट्रेंथ आती हुई दिख रही है। आज के दिन जो है ये पिछले कई दिनों से ये रेड कलर के बार बन रहे थे, आज के दिन ये गुलाबी कलर का बार बना है। हल्की सी स्ट्रेंथ के अंदर बढ़ोतरी हुई है। कुछ लेवल्स को पार कर दे तो अच्छा रह सकता है। आरएसआई को अगर देखें तो अड़तालीस के आसपास है, न्यूट्रल कंडीशन में दिख रहा है। कल के दिन की अगर बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये तीन सौ साठ को पार करने की कोशिश कर सकता है। अगर सक्सेसफुल रहता है तो फिर आने वाले हफ्ते में तीन सौ अस्सी से पिचासी तक जाने की संभावना रह सकती है। अगर ये लेवल पार होता है फिर ये वापस से चार सौ को पार करने की संभावना एक कोशिश कर सकता है मतलब। लेकिन ये लेवल अगर पार नहीं होता तो फिर पहला इसका सपोर्ट की अगर बात करें तो 350 के से लेकर 345 के आसपास सपोर्ट ले सकता है। सपोर्ट और रजिस्टेंस हम दोनों को यहाँ पर चर्चा करेंगे। ये लेवल अगर संभल नहीं पाता तब की बात है, तो फिर नीचे में इसका दूसरा सपोर्ट एरिया 330 से लेकर 320 का जोन दिख रहा है और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें तो वो तीन सौ रुपये के आसपास का जोन दिख रहा है। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर नजर बना के जो है रख सकते हैं, नज़दीकी सपोर्ट और रजिस्टेंस और दूर के सपोर्ट और रजिस्टेंस। आगे देखते हैं adani green energy. यहाँ पर अगर देखें तो पिछला जो इसने जिस लेवल के आसपास सपोर्ट लिया था उसी लेवल के आसपास आज ये पहुंचा है, वहीं पर इसने क्लोजिंग दी है। क्या बाउंस बैक आ सकता है या फिर इसको तोड़ सकता है वो हम देखेंगे। यहाँ पर देखें पंद्रह मिनट का चार्ट, पूरे दिन जो है लगातार ये एक ही रेंज के अंदर, छोटी सी रेंज के अंदर घूमता रहा। आखिर में एक चीज़ इंटरेस्टिंग रही, वॉल्यूम, अच्छा खासा वॉल्यूम रहा पूरे दिन। ये जो है वॉल्यूम के बार है, काफ़ी छोटे छोटे बार बनने थे और अच्छा खासा आधे घंटे में वॉल्यूम रहा। आखिरी पंद्रह मिनट में भी एक लाख के आसपास का वॉल्यूम रहा, इतना बड़ा शेयर है फिर भी। अब ये इंट्राडे प्लेयर्स ने भी किया होगा, ये भी हो सकता है, या फिर किसी ने बेचा और खरीदा, ये भी यहाँ पर हुआ होगा, क्योंकि ये थोड़ी सी गिरावट आई है आखिर में। तो ये देखना इंटरेस्टिंग है। अब यहाँ पर एक चीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर दिख रही है वीकली चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर देखें ये जो रेड कलर की कैंडल है ये बेरिश एंगल्फिंग कैंडल बनती हुई दिख रही है। तो कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है कहाँ पर क्लोजिंग देता है। अगर ये जो पिछले सप्ताह का लो था उससे थोड़ा सा ऊपर क्लोजिंग दे दे तो अच्छा रह सकता है, अदरवाइज ये अगर बेरिश एंगल्फिंग कैंडल बनी तो अगले वीक जो है थोड़ी सी गिरावट की संभावना रह सकती है अगर इस हफ्ते का लो ब्रेक होता है तो। कल वापस से हम चर्चा करेंगे, तो कल की क्लोजिंग काफ़ी मायने रखती है ऐसा मुझे लग रहा है। और ये जो लो है तकरीबन तकरीबन जहां तक मुझे याद है अठारह सौ पैंतालीस रुपये के आसपास है, तो ये लेवल ज़्यादा दूर नहीं है। अगर इस लेवल के आसपास या फिर इससे थोड़ा सा ऊपर क्लोजिंग देते तो बेहतर रह सकता है। तो कल का दिन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है रह सकता है, कल भी हम चर्चा करेंगे। और वीकली चार्ट के ऊपर जब बोलिंजर बैंड लगाया है तो यहाँ पर इसका बड़े एक महत्वपूर्ण सपोर्ट की बात करें तो सत्रह सौ रुपये के आसपास का जोन दिख रहा है, निचली लाइन वहाँ पर है। पिछली दो बार जो है इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया था। और मिडल लाइन जो है अभी यहाँ पर ये रजिस्टेंट का काम भी, और सॉरी रजिस्टेंट नहीं बल्कि सपोर्ट का काम भी यही लाइन कर रही है जो कि अठारह सौ दस के आसपास है, वहाँ पर इसकी मिडल लाइन है। और ऊपर में अभी जो है उन्नीस सौ चालीस जो कि एक रजिस्टेंट बना हुआ है, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ पचास से दो हज़ार का लेवल। और डेली चार्ट के ऊपर जब हम इसको लगाते हैं बोलिंजर बैंड तो थोड़ी सी सिचुएशन अलग दिख रही है। वहाँ पर जो इसकी निचली लाइन है अठारह सौ के आसपास है, बिल्कुल वहीं पर आज इसने सपोर्ट लिया है। तो बाउंस बैक आने की संभावना हो सकती है, तो लेकिन थोड़ा सा अच्छा बाउंस बैक आए तो बेहतर रह सकता है। और मिडल लाइन इसकी अठारह सौ पचहत्तर के आसपास है। और यहाँ पर अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस में हम देख लेते हैं, जैसे कि डेली चार्ट के ऊपर देखें तो अठारह सौ बारह के आसपास की क्लोजिंग, तो पहले तो इन दोनों ही मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है। और यहाँ पर पहले तो सपोर्ट की हम बात करें तो जो सपोर्ट दिख रहा है सत्रह सौ अस्सी, उसके बाद जो है सत्रह सौ बीस का लेवल और उसके नीचे सोलह सौ पचास रुपये का जोन। तो ये अभी इसके जो है शॉर्ट टर्म के सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि हमने देखा पहला रजिस्टेंस तो जो है इसका अठारह सौ पैंतालीस के आसपास का जोन दिख रहा है। इसको अगर ये पार कर दे कल वहाँ पर क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है। अगर ये लेवल पार होता है फिर जो है ये उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ अस्सी तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। तो ये अभी इसके जो है शॉर्ट टर्म के रजिस्टेंस दिख रहे हैं, इसके ऊपर आप चाहे तो अपनी नज़र बना के रख सकते हैं।
अब आगे देखते हैं अदानी एंटरप्राइज। यहाँ पर भी अगर देखें तो पिछली बार हमने बात की थी, अगर आपको याद होगा, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स हो गए, उनतीस सौ के आसपास ये पहला या दूसरा सपोर्ट की हमने बात की थी। आज बिल्कुल उसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया। पिछले दो तीन दिन उस लेवल के आसपास सपोर्ट ले रहा है। पिछली बार भी इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया था, बिल्कुल वहीं पर इसने बाउंस बैक देने की कोशिश की है। दो परसेंट के आसपास की तेज़ी थी और ये फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज को पार कर ले तो अच्छा रह सकता है। ये, ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। आज के दिन क्या हुआ, दोपहर के बाद इसके अंदर अच्छी तेज़ी आई, जब ये बाजार के अंदर ही बाउंस बैक आया, वॉल्यूम भी अच्छा खासा दिख रहा था। अब यहाँ पर जो है क्या है कि वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो थोड़ा सा एक बड़ा सपोर्ट और रजिस्टेंस की बात करें तो नीचे में साढ़े अट्ठाईस सौ के आसपास का सपोर्ट दिख रहा है, ऊपर में मिडल लाइन जो है इकतीस सौ पंद्रह के आसपास, इकतीस सौ रुपये के आसपास जो है इसको रजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है अगर ये तीन हज़ार के लेवल को सक्सेसफुली पार करता है तो। और बड़े रजिस्टेंस की बात करें तो वो तो चौंतीस सौ रुपये के आसपास का जोन दिख रहा है, लेकिन उसकी बात हम फिलहाल बाद में करेंगे क्योंकि ये लेवल थोड़ा सा दूर है। इसके ऊपर भी हम डेली चार्ट के ऊपर चर्चा करते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है। अब यहाँ पर देखिए डेली चार्ट के ऊपर जब बोलिंजर बैंड लगाते हैं तो यहाँ पर थोड़ी सी सिचुएशन अलग है। निचली लाइन जो है वहाँ पर आज इसने वहाँ से बाउंस बैक देने की कोशिश की, मिडल लाइन पास ही यहाँ पर दिख रही है और ऊपरी लाइन जो है वो इकतीस सौ छत्तीस के आसपास। तो ये लेवल अगर तीन हज़ार, तीन हज़ार तीस को अगर पार करता है तो फिर यहाँ तक आने की संभावना रह सकती है। आगे देखें एमएसीडी को, तो यहाँ पर भी हल्की सी स्ट्रेंथ आती हुई दिख रही है क्योंकि आज जो है थोड़ा सा एक हल्का सा गुलाबी कलर का बार बना है। अगर कुछ लेवल्स को पार कर दे, खास करके इकतीस सौ रुपये के लेवल को, तब इसके अंदर एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। फिर ये साढ़े बत्तीस सौ से चौंतीस सौ तक भी जाने की संभावना रह सकती है क्योंकि ये लेवल जो है एफ एंड ओ के अंदर भी है, मतलब कि ये स्टॉक, तो फिर एक शॉर्ट कवरिंग भी आने की संभावना रह सकती है। तो ये इकतीस सौ का लेवल जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। अभी ये लेवल थोड़ा सा दूर है। और जैसे कि उससे भी पहले एक चीज़ है कि ये इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज जो कि तीन हज़ार और तीस रुपये के आसपास है, ये लेवल भी अगर पार हो जाए तो भी जो है वो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। फिर ये जो है इकतीस सौ तक जा सकता है, अगर वो लेवल पार होता है फिर और भी तेज़ी की संभावना रह सकती है क्योंकि ये जो है यहाँ से जब इसको तोड़ा था उसके बाद बार बार इसके ऊपर जाने की कोशिश हुई थी लेकिन जा नहीं पा रहा था, तो वहाँ पर जाए, वहाँ पर टिकने लगे एक दो दिन, तो फिर शॉर्ट कवरिंग रैली आने की संभावना रह सकती है। और अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। उनतीस सौ इक्यानवे यानी कि तीन हज़ार के आसपास की क्लोजिंग हुई। कल के दिन अगर बाउंस बैक आता है तीन हज़ार और तीस के आसपास अगर जाता है तो वहाँ पर एक रजिस्टेंस ये से लेकर तीन हज़ार तीस से पचास के आसपास अगर देखें तो वहाँ पर तीन हज़ार तीस से तीन हज़ार पचास के आसपास एक रजिस्टर फेस करने की कोशिश कर सकता है। नीचे में अगर सपोर्ट की बात करें तो तकरीबन उनतीस सौ चालीस के आसपास इसको सपोर्ट मिल सकता है, तो ये एक रेंज रह सकती है। अब इसके सपोर्ट और रजिस्टर देख लेते हैं। पहला सपोर्ट एरिया इसका उनतीस सौ चालीस, उसके बाद जो है अट्ठाईस सौ अस्सी के आसपास का जोन और उसके नीचे जो है तकरीबन तकरीबन अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास का जोन। तो ये इसके जो है शॉर्ट टर्म के सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्टर की बात करें तो पहला रजिस्टर तीन हज़ार और पचास, उसके बाद जो है इकतीस सौ बीस का लेवल, बस ये लेवल अगर पार हो फिर जो है ये बत्तीस सौ पचास से लेकर चौंतीस सौ तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। ये जो है थोड़े से दूर के रजिस्टर यहाँ पर दिख रहे हैं और ये नज़दीकी रजिस्टर, तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टर के ऊपर आप चाहे तो अपनी नज़र बना के रख सकते हैं। कल वापस से इसके ऊपर चर्चा करेंगे, तब तक के लिए अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। यह वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.